गंगानगर नाम का एक छोटा सा गांव था। गांव से सटी एक जंगल बसा हुआ था। गांव वाले उस जंगल से फल लाकर शहर में बेचा करते थे। उसी गांव में रहने वाला हनुमंत अपने परिवार के साथ छोटी झोपड़ी में जिंदगी गुजार रहा था। उसकी बेटी थी दीपा और बेटा बद्री। यूं ही दिन बीत रहे थे। एक दिन दीपा अपने भाई बद्री से कहती है, छोटे बाबा ने तो काफी देर कर दी आज, बादल छा गए हैं, लगता है तेज बारिश होगी, घर आते वक्त बाबा को कहीं परेशानी न हो जाए। बद्री कहता है, ओहो दीदी तुम चिंता मत करो, मैं छाता लेकर जाता हूँ। और वो छाता लेकर उसके बाबा के घर वापस आने के रास्ते चला जाता है। इतने में बिजली गुल हो जाती है, साथ ही तेज बारिश होने लगती है। दीपा बहुत परेशान हो जाती है। उतने में उसे एक अजीब सी आकृति दिखाई देती है। दीपा उसे देख, कौन है वहां, कौन है, यूं चिल्लाती है। लालटेन उठाकर देखती है, वो एक बंदर था। मामूली बंदर नहीं, दो सिर वाला बंदर। दीपा उसे देख, हट बंदर, कितनी डर गई थी मैं, शु शु चल जा यहां से, यूं कहती है। वो बंदर को भगाने की कोशिश करती है, पर वो बंदर जाने के बजाय इशारे करने लगता है, मानो कह रहा हो, बाहर बारिश हो रही है, बहुत ठंड लग रही है, थोड़ी देर यहाँ रुकने दो। पर दीपा डर के मारे, बाप रे, तुम देखने में डरावने हो, दो सिर वाला बंदर मैंने पहली बार देखा है, मुझे डर लग रहा है, चले जाओ यहाँ से। और दीपा उसे जबरन बाहर निकालती है। बेचारा बंदर बाहर बारिश में भीग रहा था। थोड़ी देर में वो दूसरा कोई उपाय ढूंढने की कोशिश में था। उसे एक बड़ा सा पेड़ दिखाई देता है जिसके तने में एक बड़ा छेद था। वो बंदर तुरंत उसके अंदर चला जाता है। अंदर उसे काफी गर्माहट महसूस होती है। वो मन ही मन, आहा, यहाँ कितना अच्छा लग रहा है, मैंने इतने दिनों में ये पेड़ और ये जगह देखी ही नहीं। तब उसका दूसरा सिर, हाँ मैंने भी नहीं देखी, अब हम यहीं रहेंगे। उतने में पहला सिर, हाँ रहेंगे, पर हमारे सिर की तरह हमारे शरीर भी अलग होते तो अच्छा होता ना, सारे लोग हमें देख डर रहे हैं। इस पर दूसरा सिर कहता है, हाँ पर कोई बात नहीं, हमें अब अच्छी जगह मिल गई है रहने के लिए। यूं दोनों सिर आपस में बातें कर रहे थे।
उधर दीपा अकेली बाबा और भाई की राह देख रही थी। उतने में वो दोनों घर लौटते हैं। तब दीपा उस दो सिर वाले बंदर के बारे में उन्हें बताती है। वो भी सुनकर हैरान रह जाते हैं। वो दिन बीत जाता है, बारिश रुक जाती है। वो दो सिर वाला बंदर भी बारिश रुकते ही खाने की तलाश में बाहर आता है। यहाँ वहां देखता है। तब पहला सिर, मुझे बहुत तेज भूख लगी है, तुम यहाँ क्यों रुक गए हो, मेरी समझ में नहीं आ रहा। तो दूसरा सिर कहता है, मैं भी खाने की तलाश में यहाँ वहां देख रहा हूं। वो यूं खाना खोज रहा था कि दीपा फलों की टोकरी लेकर वहां से जा रही थी। उतने में पत्थर से टकराकर वो नीचे गिर जाती है। ये देख बंदर उसकी मदद करने के लिए उसकी तरफ छलांग लगाता है, पर तेजी से आते हुए बंदर को देख दीपा डर जाती है। बचाओ बचाओ, बड़ा बंदर, बचाओ, यूं चिल्लाती है। बद्री दीपा की चीखें सुनकर भाग कर आता है। एक लकड़ी लेकर वो बंदर की तरफ फेंकता है। लकड़ी की मार से बंदर डरकर वहां से भाग जाता है। बद्री अपनी दीदी से, दीदी तुम ठीक तो हो ना? समय पर मैंने देख लिया उस बंदर को, वरना वो तुम्हें काट लेता और ये सारे फल भी ले जाता। चलो चलते हैं। यूं कहकर वो सारे फल समेटकर घर चले जाते हैं। बेचारा बंदर, हाय, हमने ऐसा क्या किया था कि उसने इतनी जोर से लकड़ी फेंक कर मारी, दर्द हो रहा है। तब दूसरा सिर, हाँ काफी दर्द हो रहा है, और वो रो देता है। बेचारा भूख का मारा था, ऊपर से ये दर्द, बाहर निकलो तो किसी के मारने का डर, अंदर छिप जाओ तो भूख का कहर। आखिरकार वो बंदर बाहर आकर खाना तलाशने लगता है। रात हो चुकी थी। बंदर को यूं घूमते देख दीपा के पिता, ये बंदर न जाने यहाँ ही टहल रहा है, कहीं पागल तो नहीं है? हाय राम, ऐसी हालत में किसी को काट लेगा तो लेने के देने पड़ जाएंगे। यूं सोच बड़े डंडों से उसे भगाने की कोशिश करते हैं। ये देखकर बंदर डर के मारे वहां से भाग जाता है। उस दिन भी बंदर बेचारा भूखा ही रहता है। अगले दिन सुबह वो बंदर कम से कम पानी तो पी ले, ये सोच एक बोरिंग पंप के पास जाकर पानी पी रहा था। तभी वहां एक बुजुर्ग औरत पानी लेने आती है। बंदर उसे देख सोचता है, क्यों ना इनकी मदद कर दूं पानी भरने में। और वो बंदर उनके पास जाकर इशारा करता है कि मुझे दीजिए, मैं पानी भर देता हूँ। पर उस महिला को बंदर के ये इशारे समझ नहीं आते। उसे लगता है कि ये बंदर मेरा पानी का घड़ा छीनना चाहता है। अरे कोई है, बचाओ, ये बंदर मेरा घड़ा छीन रहा है। यूं कहकर वो मदद मांगने लगती है। वो बंदर उसका घड़ा लेकर पानी भर के उन्हें दे देता है। तब उस औरत को यकीन होता है कि ये बंदर उसकी मदद करना चाह रहा था। अरे रे, मैंने तुम्हें गलत समझा, मुझे माफ कर दो, वो औरत कहती है। बंदर भी कोई बात नहीं यूं इशारा करता है। बाद में वो औरत पानी का घड़ा लेकर घर जाने लगती है। बंदर भी उसके पीछे पीछे जाने लगता है। ये देख दीपा सोचती है, हाय राम, ये बंदर अब उस दादी के पीछे पड़ा है। यूं कहकर वो उसे भगाने लगती है। बेचारा बंदर दूर से ही, हाय राम, क्यों ये सारे मेरे पीछे पड़े हैं, खाना खाए कितने दिन हो गए, वो बूढ़ी औरत कुछ खाने को देगी ये सोचा था मैंने, इसीलिए उनके पीछे जा रहा था, पर ये भी नहीं हो पाया। बंदर मायूस होकर वहां से चला जाता है। तभी उसे एक बड़ा सा पेड़ दिखाई देता है। पेड़ पर बहुत सारे फल लगे थे। वो फल खाकर खुशी से कूदने लगता है। तभी उस बाग का मालिक वहां आता है। बंदर को यूं फल खाते देख गुस्से से, अरे ये बंदर कहां से आ गया, सारे फल खराब कर रहा है मेरे, अभी तुझे मजा चखाता हूँ। यूं वो बंदर को भगाने लगता है। बंदर भी भागते भागते अपनी जगह उस पेड़ के तने में छिप जाता है। बारिश आने लगती है। वो आदमी भी वहां से चला जाता है। बंदर इस तरह उस आदमी की मार से खुद को बचा लेता है। पहला सिर कहता है, सारे हमें गलत समझ रहे हैं, हम मदद करने जाते हैं तो भी उन्हें लगता है कि उन्हें नुकसान पहुंचा रहे हैं। तब दूसरा सिर, हाँ आज तो हमारी ही गलती हो गई, हमने वो फल जो खाए। पहला सिर कहता है, हाँ सच में हमें भूख लगी थी इसीलिए तो खाए, वरना हम रोज कहाँ जाते हैं उसके फल तोड़ने, हम उनकी मदद करना चाहते हैं, पर ये सब ये कब जानेंगे पता नहीं। दिन बीतते गए। सारे गांव में दो सिर वाले बंदर की बातें होने लगी। सब डरने लगे। तभी गांव के सरपंच सलाह मशवरा करने सबको बुलाते हैं। वहां दीपा और बद्री भी आते हैं।
दीपा कहती है, वो बंदर मुझ पर हमला करने वाला था, सही समय पर मेरे छोटे भाई ने मुझे बचा लिया। वो बाग का मालिक भी,
सरपंच जी, वो बंदर मेरे बगिया के फल खा रहा था, नुकसान कर रहा था हमारा।
दीपा के बाबा भी कहते हैं,
वो बड़ा ही डरावना बंदर है, पागल है शायद, इसीलिए हर किसी के पीछे पड़ता है।
ये सब सुनकर सरपंच कहते हैं,
आप सबकी बातों से लगता है कि वो एक पागल बंदर है, हमें जरूर नुकसान पहुंचाएगा। सारे सचेत रहिएगा, उसे गांव से भगाने की जिम्मेदारी मेरी।
सारे कहते हैं, सरपंच जी जल्द से जल्द ये काम कीजिए, वरना हमारी परेशानी बढ़ती रहेगी।
ठीक है ठीक है,
सरपंच कहता है। अगले दिन सुबह सरपंच उस बंदर का ठिकाना ढूंढकर उसे बाहर बुलाता है। फिर उसकी डंडों से पिटाई करते हैं। बेचारा बंदर, नहीं नहीं मुझे मत मारो, आ आ, यूं चिल्लाते हुए छलांग लगाता है। सारे उसके पीछे पीछे दौड़ते हैं। कुछ दूर जाने के बाद बंदर उन सबसे बच के एक पेड़ के पीछे छिप जाता है। बंदर भाग गया सोच वो लोग वहां से चले जाते हैं। दिन बीतते गए। बंदर गांव में आने से डर रहा था। गांव वालों ने तो सोच लिया कि बंदर गांव से भाग गया। तभी एक दिन तेज तूफानी हवा चलने लगी, बारिश होने लगी। इतनी बारिश कि गांव में बाढ़ आने के अवसर थे। सरपंच परेशान हो गए।
हाय राम, ये क्या? और थोड़ी देर अगर बारिश नहीं रुकी तो ये दीवार टूट जाएगी और गांव में बाढ़ आ जाएगी, सारा गांव डूब जाएगा।
सारे गांव वाले भी चिंतित हो गए। वो बंदर वहां आकर देखता है, ये क्या, यहाँ पर कोई मजबूत चीज लगाकर पानी के बहाव को रोकना होगा, वरना पानी गांव में घुस जाएगा। ये सोच वो बंदर इतनी बारिश में भी बड़े-बड़े पत्थर लाकर वहां एक दीवार बना देता है और पानी के बहाव को रोकने की कोशिश करता है, पर पानी के तेज बहाव से दीवार टूटने की आशंका थी। बंदर उसे डटकर खड़ा हो जाता है। पानी कम होने तक वो वहां से टस से मस नहीं होता। बेचारा बंदर पूरी रात पानी में भीगने से वो मर जाता है। अगले दिन सुबह पानी का जोर कम हो जाता है। सारे लोग वहां आकर देखते हैं, बेचारा बंदर मरा पड़ा था। अरे रे, हमने इसे गलत समझा, पर ये तो हमारी मदद करना चाहता था, हम उसे समझ नहीं पाए। यूं कहकर वो सारे उस बंदर से माफी मांगते हैं।